IndiaTV संवाददाता शोएब रजा ने छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री Dr Raman Singh से भी बात की। छत्तीसगढ़ में बीजेपी को कितनी उम्मीदें हैं, रमन सिंह का इस पर क्या कहना है, सुनिए।
कितने कॉन्फिडेंट है आप कि वाकई क्या सत्ता परिवर्तन होगा, क्योंकि congress कह रही है कि सबसे सेफ हमारे लिए तो छत्तीसगढ़ है मध्य प्रदेश और राजस्थान के मुकाबले।
मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि बस्तर और राजनांदगांव के 20 विधानसभा सीटों में जो चुनाव में मतदान हुए हैं और उस मतदान के बाद मेरा विधानसभा राजनांदगांव भी उसमें एक है। मैं और हमारी टीम पूरे सर्वे के बाद ये कह सकते हैं कि 20 में कम से कम 14 विधानसभा में भारतीय जनता पार्टी आगे है। सवाल रहा द्वितीय चरण के, द्वितीय चरण में जिस प्रकार आ, का वातावरण मैंने सरगुजा में देखा, जिस प्रकार का वातावरण बिलासपुर संभाग में देखा और रायपुर के आसपास दुर्ग जिले में देखा, आज मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ कि प्रथम और द्वितीय चरण के मतदान होने के बाद भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट बहुमत के साथ छत्तीसगढ़ में सरकार बनाने जा रही है। अब कहीं कोई शंका नाम की चीज आ, किसी के अंदर नहीं है और जनता भी अब कहने लगी है। जबरदस्त अंडर करेंट पूरे छत्तीसगढ़ में मैंने देखा, जनता के ने भूपेश के खिलाफ जो आक्रोश है उसको हमने देखा कि किस प्रकार की नाराजगी छत्तीसगढ़ में इस पाँच साल के कार्यकाल में जहां पूरी तरीके से विकास को ठप करके रखा गया है, पूरे भ्रष्टाचार में आकंठ डूबे हुए मुख्यमंत्री और उसकी वजह से एक परिवर्तन और छत्तीसगढ़ी भाषा में जब कहते हैं कि हम अब नहीं सहीबो बदल के रहीबो, ये नारा गांव-गांव में गूंज रहा है कि अब नहीं सहीबो बदल के रहीबो, तो बदलाव की बयार चल रही है पूरे छत्तीसगढ़ में।
भ्रष्टाचार बड़ा मुद्दा बनाया bjp ने और अमित शाह जी भी आए तो उन्होंने भी इसको लेकर निशाना साधा भूपेश सरकार पर। चाहे महादेव जो ऐप घोटाले की बात हो, तमाम जो दूसरी चीजें हैं उसको लेकर भी बात होती रही। क्या लग रहा है कि वाकई क्या ये तमाम चीजें एक तरीके से चस्पा हो पाई है congress पर, bhupesh baghel सरकार पर? क्योंकि वो ये कहते हैं ईडी, सीबीआई तमाम एजेंसियां हमारे खिलाफ लगा दी गई और ये बदले की भावना या एक तरीके से राजनीति में हमें नीचा दिखाने की कोशिश, विपक्षियों पर जिस तरह से दबाव बनाया जाता है इन एजेंसियों के जरिए, वही एकमात्र चीजें थी, साबित कुछ नहीं हो पाया, हमारे करीबियों को गिरफ्तार किया गया, ये तमाम चीजें।
अब तो स्पष्ट हो गया कि भूपेश सरकार पूरी तरीके से भ्रष्ट है। इतने सारे प्रमाण के साथ, यानी यदि आप 2000 करोड़ की शराब घोटाला की बात करें, कोयले घोटाले में 600 करोड़ के घोटाले की बात करें, चावल घोटाले की बात करें, और अब तो प्रामाणिकता के साथ महादेव ऐप में 508 करोड़ रुपया का bhupesh baghel को देने की बात उनके संचालक जो हैं उनके मुंह से सार्वजनिक रूप से बोला जा रहा है।